Welcome to my channel knowledge tour. आज मैं आपको क्लास एट्थ की एक्सरसाइज 1.2 स्टार्ट करवा रही हूँ। तो हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन फ़र्स्ट से। क्वेश्चन फ़र्स्ट है, हमें कुछ नंबर दिए हैं, इसे हमें नंबर लाइन पे डिनोट करना है। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन है सेवन अपॉन में फोर। आई होप मेरे द्वारा बताया गया आपको ये नंबर लाइन ईजिली समझ आए। तो चलो हम देखते हैं। हम मैंने यहाँ पे क्या किया है, एक लाइन ड्रॉ किया है। और देखो पहली बात तो हम नोटिस करेंगे कि जो हमें नंबर गिवन है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। पॉजिटिव होगा तो हमारा राइट साइड से नंबर काउंटिंग होंगे और नेगेटिव होगा तो हमारे लेफ़्ट साइड से काउंटिंग होंगे। ओके, तो लेट्स वी स्टार्ट. फर्स्ट है सेवन अपॉन में फोर। तो सबसे पहले हम इसका डिस्टेंस मेंशन करेंगे। वन अपॉन में फोर सबका डिस्टेंस होगा और हमें सेवन अपॉन में फोर तक नंबरिंग करनी है। तो देखो ज़ीरो से लेके हमने कहाँ तक किया है, वन अपॉन में फोर, टू अपॉन में फोर, थ्री अपॉन में फोर, फोर अपॉन में फोर, फाइव अपॉन में फोर, सिक्स अपॉन में फोर, सेवन अपॉन में फोर, एट अपॉन में फोर। हमें कौन सा नंबर शो करना था, सेवन अपॉन में फोर। तो देखो हमारा सेवन अपॉन फोर हमारा यहाँ पे शो हो रहा है, तो हमने यहाँ पे सर्कल डाल के इसे ए नाम दे दिया। क्वेश्चन सेकंड है माइनस फाइव अपॉन में सिक्स। इसके लिए देखो मैंने आपको बताया था कि लेफ़्ट साइड से होगा, तो लेफ़्ट साइड से हमने इसकी काउंटिंग की है और वन अपॉन में सिक्स हम इसका डिस्टेंस रखेंगे। तो देखो हमने इसकी काउंटिंग की है। फिर इसमें हम वन अपॉन में सिक्स का हम डिस्टेंस रख रहे हैं, तो अप टू कहाँ तक काउंटिंग लेंगे, माइनस वन अपॉन में सिक्स, माइनस टू अपॉन में सिक्स, माइनस थ्री अपॉन में सिक्स, जब तक हम लिखेंगे जब तक हमें माइनस फाइव अपॉन में सिक्स ना मिल जाए। तो देखो हमारा यहाँ पे माइनस फाइव अपॉन में सिक्स आ गया है, तो हमने इस पर डॉट लगा के सर्कल डाल के इसका बी नाम दे दिया। सेम क्वेश्चन सेकंड करेंगे, हमें माइनस टू अपॉन में इलेवन, माइनस फाइव अपॉन में इलेवन, माइनस नाइन अपॉन में इलेवन, इसे हमें क्या करना है, इन तीनों नंबर को नंबर लाइन पे डिनोट करना है। तो इसमें देखो लेफ़्ट साइड से हमने काउंटिंग शुरू की है और डिस्टेंस क्या होगा आप लोगों को पता चल गया होगा, माइनस वन अपॉन में इलेवन का होगा सबके बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो से लेके हमने कहाँ तक काउंटिंग की है, सबसे बड़ा नंबर हमारा क्या है इसमें, तो बड़ा नंबर क्या है हमारा इसमें नाइन अपॉन में इलेवन। तो जीरो से लेके हमने माइनस नाइन अपॉन में इलेवन तक काउंटिंग कर ली है। और देखो हमें डिनोट क्या करना है, माइनस टू अपॉन में इलेवन, तो माइनस टू अपॉन में इलेवन पे हमने सर्कल डाल के उसे ए नाम दे दिया। सेकंड है माइनस फाइव अपॉन में इलेवन, तो उसे हमने बी से डिनोट किया है। और थर्ड है माइनस नाइन अपॉन में इलेवन, उसे हमने सी से डिनोट किया है। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत ईजी तरीके से समझ आएगा और अच्छा लगा होगा। क्वेश्चन थर्ड क्वेश्चन है, write five rational numbers which are smaller than two. मतलब क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में कि दो से छोटे पांच रैशनल नंबर हमें लिख के दिखाने। तो मैंने आपको यहाँ पे नंबर लाइन पे पांच दो से छोटे नंबर लिख के दिखा दिए हैं, जो है थ्री अपॉन में two comma one comma one upon में two zero minus one minus one upon में टू। ओके, क्वेश्चन फोर है find ten rational numbers between minus two upon में फाइव एंड वन अपॉन में टू। तो देखो पहले हम इसमें क्या नोटिस करेंगे कि दोनों जो न हमें रैशनल नंबर फाइंड आउट करना है इनके बीच का, वो दोनों नंबर हमें कैसे दिए हैं, एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है। तो नेगेटिव और पॉजिटिव नंबर गिवन हो तो बहुत ईजी होता है इनके बीच के रैशनल नंबर को फाइंड आउट करना। ठीक है, तो पहले हमने माइनस टू अपॉन में फाइव को किससे मल्टीप्लाई किया है और डिवाइड किया है फोर से, तो हमारा क्या आ गया माइनस एट अपॉन में ट्वेंटी। और, और सेकंड को हमने मल्टीप्लाई किया है one upon two into ten से मल्टीप्लाई और टेन से डिवाइड किया, तो क्या मिला हमें टेन अपॉन में ट्वेंटी। तो आ, हमें क्या मिल गया नंबर माइनस एट अपॉन में ट्वेंटी और टेन अपॉन में ट्वेंटी। तो देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर दोनों के सेम है, तो इनके बीच का रैशनल नंबर हम लिख लेंगे, टेन चाहिए। तो देखो फाइव हमें नेगेटिव वाले मिल जाएंगे और पॉजिटिव वाले, तो एट के बाद वाले पहले क्या आते हैं माइनस सेवन अपॉन में ट्वेंटी, माइनस सिक्स अपॉन में ट्वेंटी, माइनस फाइव अपॉन में ट्वेंटी, माइनस फोर अपॉन में ट्वेंटी, कोमा माइनस फाइव अपॉन में ट्वेंटी, माइनस फोर अपॉन में twenty, comma minus eight upon three upon में twenty, comma minus two upon में ट्वेंटी, माइनस वन अपॉन में ट्वेंटी और जीरो कोमा वन अपॉन में ट्वेंटी। ये हमें क्या मिल गए माइनस टू अपॉन में फाइव और वन अपॉन में टू के बीच के टेन रैशनल नंबर मिल गए। आप एक बार में नहीं समझोगे, कई बार प्रैक्टिस करोगे समझ आ जाएगा। नेक्स्ट फाइव क्वेश्चन है find five rational numbers between, हमें ये तीन क्वेश्चन दिए, इनके बीच के हमें रैशनल नंबर फाइंड आउट करने हैं। तो पहला वाला टू अपॉन में थ्री एंड फोर अपॉन में फाइव गिवन है। तो पहले हम क्या करेंगे, देखो हम डिनोमिनेटर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो पहले वाले को किससे करेंगे, टू अपॉन थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा two five ten three five fifteen. और सेकंड वाले को किससे करेंगे थ्री से, तो फोर अपॉन में फाइव इंटू थ्री से मल्टीप्लाई और थ्री से डिवाइड होगा, क्या मिलेगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व फाइव इंटू थ्री, ये हमें मिल गया। तो हमें टेन अपॉन में फिफ्टीन और ट्वेल्व अपॉन में फिफ्टीन मिला है। तो इनके बीच में देखो हमारे रैशनल नंबर नहीं बन रहे, नंबर रैशनल नंबर नहीं बन रहे। तो अगेन हमने क्या किया है, टेन अपॉन में फिफ्टीन को फोर से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया है और ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन को फोर एंड मल्टीप्लाई डिवाइड किया है। तो हमें क्या मिला फोर्टी अपॉन में सिक्सटी और फोर्टी एट अपॉन में सिक्सटी। तो फोर्टी से लेकर फोर्टी एट तक में ईजिली हमें फाइव रेशनल नंबर मिल जाएँगे। तो क्या मिलेंगे five rational number? Forty one upon में sixty comma forty two upon में sixty comma forty three upon में sixty comma forty four upon में sixty comma forty five upon में सिक्सटी। आई होप आप लोगों को अब रेशनल नंबर इजी तरीके से समझ आ ही रहा होगा। ओके, नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है माइनस थ्री अपॉन में टू और फाइव अपॉन में थ्री के बीच के फाइव रेशनल नंबर। तो मैंने आपको इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी बताया था कि अगर माइनस और प्लस में रेशनल नंबर फाइंड आउट करना है तो इजी होता है। तो देखो हमने माइनस थ्री अपॉन में टू को थ्री से डिवाइड और मल्टीप्लाई किया है तो हमें मिला है थ्री थ्री जा नाइन अपो और टू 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 थ्री जा सिक्स, माइनस नाइन अपॉन में सिक्स और फाइव अपॉन में थ्री को टू से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो क्या मिला five two ten three two six. दोनों का डिनोमिनेटर सेम है हो गए हैं। तो अब हमें ये इनके बीच के फाइव रेशनल नंबर लिखने चाहिए। तो नाइन से पहले क्या होता है माइनस एट अपॉन में सिक्स, माइनस सेवन अपॉन में six, comma zero comma one upon में सिक्स और टू अपॉन में सिक्स। आप लोगों ने कुछ नोटिस किया इनके डिस्टेंस में क्या है, माइनस वन अपॉन में सिक्स से लेके प्लस वन अपॉन सिक्स तक है। ओके, इसमें सोचने वाली बात नहीं है कि मैंने यहाँ पे एट और सेवन वाला लिया और जीरो के बाद वन और टू वाला लिया है, ऐसा को, कोई भी ये दिक्कत नहीं होगा, आप लिख दोगे आपका आंसर सही होगा। क्वेश्चन थर्ड है, ये आप लोग को खुद ट्राई करना है और मुझे कमेंट बॉक्स में सॉल्व करके शो करना है। क्वेश्चन सिक्स है, write five rational number numbers greater than minus two. दो से बड़े पाँच रेशनल नंबर हमें फाइंड आउट करने हैं। तो देखो मैंने यहाँ पे आप लोगों को माइनस टू से पाँच बड़े नंबर शो कर रखे हैं रेशनल नंबर। तो फाइव माइनस टू से बड़े कौन से रेशनल नंबर है, माइनस थ्री अपॉन में two comma minus one comma minus one upon में two comma zero comma one upon में टू। मैंने आपको नंबर लाइन पे भी शो कर रखा है ये कैसे हमें मिले हैं। ओके, अगर आप लोग को डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो। क्वेश्चन सेवन है, find ten rational number between three upon में फाइव एंड थ्री अपॉन में फोर। तो यहाँ पे देखो न्यूमरेटर दोनों के सेम है और डिनोमिनेटर चेंज है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, न्यूमरेटर दोनों के इक्वल कर लेंगे पहले। तो देखो थ्री अपॉन में फाइव को और थ्री अपॉन में फोर को हम न्यूमरेटर सेम करेंगे, ठीक है, डिनोमिनेटर भी हम सेम कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, तो हमने यहाँ पे डिनोमिनेटर को हंड्रेड बना रखा है।
अब थ्री बाय फाइव को हम ट्वेंटी से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा थ्री ट्वेंटी सिक्सटी और five into twenty hundred and three upon में फोर को ट्वेंटी फाइव से किया है। इसलिए क्या है क्योंकि हमें हंड्रेड लाना है, डिनोमिनेटर को बनाना हंड्रेड है, इसलिए ट्वेंटी फाइव से किया है। तो थ्री ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा सेवेंटी फाइव और फोर इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो हंड्रेड हमें मिल जाएगा। दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो अब हम सिक्सटी और सेवेंटी फाइव के बीच के टेन रेशनल नंबर लिख ईजिली लिख सकते हैं। तो सिक्सटी के बाद देखो क्या आते हैं, सिक्सटी वन अपॉन में hundred comma sixty two upon में hundred comma sixty three upon में hundred comma sixty four upon में हंड्रेड अप टू हम कहाँ तक लिखेंगे, सिक्सटी नाइन अपॉन में हंड्रेड कोमा सेवेंटी अपॉन में हंड्रेड तक। आई होप आप लोगों को मेरे द्वारा बनाया गया ये एक्सरसाइज इजी तरीके से समझ आया। अगर समझ आया तो आप लोग लाइक शेयर एंड कमेंट कीजिए। Thank you for watching my video.